हेलो, मेरा नाम Dr. Deepak Kelkar है। मैं Psychiatrist हूँ, Hypnotherapist हूँ, NLP trainer हूँ और मेरा Akola में काफ़ी बड़ा हॉस्पिटल है और नशा मुक्ति का हॉस्पिटल है। शराब ऐसी चीज़ है कि आदमी शुरू में एक शौक करके चालू कर देता है, मजाक करना अच्छा लगता है, कभी रिलैक्स लगता है, कभी सब साथ में मिल गए तो होली का दिन है या कोई त्यौहार का दिन है और उसमें शराब पी रहे या कोई भांग ले लिया, ऐसे इसमें शराब चालू हो जाती है। एक सोशल ड्रिंकर करके आदमी शराब चालू कर देता है और एक सोशल ड्रिंकर करके चालू करके वो धीरे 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 जब जब उसको टेंशन आता है तो उसको मालूम पड़ता है कि पिछले बार जब मैंने शराब ली थी तब वो शराब से मुझे मेरा टेंशन कम हुआ था, अभी मुझे भी टेंशन लग रहा है, अभी मैं शराब लूं तो शायद मुझे अच्छा लगेगा। वो फिर से शराब लेता है, उसका टेंशन कम हो जाता है, उसको रिलैक्स लगता है और उसको रिलैक्स लगने के बाद में उसको अच्छा लगता है, फ्रेश लगता है, उसको कभी कभी नींद भी आ जाती है, सवेरे उठा तो उसको अच्छा लगता है। तो उसको भी ये कंडीशनिंग उसका हो जाता है कि जब टेंशन आया मैंने शराब लिया मुझे अच्छा लगा, टेंशन आया मैंने शराब लिया मुझे अच्छा लगा। ये एक बार वो कंडीशनिंग हो गया तो धीरे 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 उसकी मात्रा जो है वो बढ़ने लगती है, मतलब उसका बढ़ना चालू हो जाता है। ऐसा हो जाता है कि 21 दिन में आपको जो शराब का इफेक्ट आता है तो 21 दिन के बाद में यदि आप शराब चालू रखते हैं तो वही इफेक्ट आने के लिए आपको 10% 20% ज्यादा मात्रा शराब की लेनी पड़ती है। मतलब आपको वही इफेक्ट यदि लाना है तो आपको शराब का मात्रा जो है, शराब की मात्रा जो बढ़ाना पड़ेगा। तो लोग बढ़ाते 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 जाते रहते हैं। आपको तो पता ही है कि शराब यदि लेते हैं तो उसका सेक्स के ऊपर काफी बड़ा असर होता है। होता क्या है कि शराब से मतलब ऐसा बोला जाता है कि alcohol increases the desire, increases the sexual desire but takes away the performance. मतलब उससे अच्छा लगता है कि सेक्स करना चाहिए, ऐसा लगता है शराब लेने के बाद में, मगर परफॉर्मेंस जो है सेक्सुअल परफॉर्मेंस वो निकल जाता है और वो काफी सारी प्रॉब्लम्स, झंझट करना, झगड़ा करना वो भी शुरू हो जाता है। ये सबके लिए उपाय एक ही है कि जो डायसल्फिराम की गोली है वो डायसल्फिराम की गोली लेना चाहिए। जो गोली से यदि उसके ऊपर शराब लिया तो उसकी काफी बड़ी रिएक्शन आती है, उल्टियां होती है, उसको पसीना आता है, बुखार आ सकता है और उसको चक्कर आती है। ऐसा लगता है कि नहीं काफी बड़ी रिएक्शन आ गई है। उसको ये मालूम हो जाता है कि अभी मैं गोली लेता हूं और मुझे चक्कर आती है, गोली लेता हूं चक्कर आती है। तो ये कैसा है, ये जो गोली है वो लोगों के लिए है कि जो लोग at the spur of the moment शराब पी लेते हैं। तो ये सवेरे वो सोचते कि नहीं लेना चाहिए, मैंने शराब सवेरे गोली खा लिया, शाम को गलती से उन्होंने शराब ले लिया, उसकी रिएक्शन आ जाती है, हॉस्पिटलाइज करना पड़ता है, उसका इलाज हम करते हैं।
उसको ये मालूम हो जाता है कि अभी मैंने गोली लिया और उसके ऊपर शराब लिया तो रिएक्शन आती है, तो उसे धीरे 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 उसकी शराब छूट जाती है। शराब की पूरी मतलब छुटकारा शराब से पाना है, हम बोलते हुए एक साल भर वो गोली लेते रहो, ताकि वो गोली आप लेते हैं तो शराब की जो मतलब नशा जो है उसकी आदत जो है वो छूट जाएगी। तो ये लोगों को आप ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को ये मालूमात करो ये दवाई के बारे में। हम लोगों को भर्ती करते हैं, हॉस्पिटल में दाखिल करते हैं, उनका इलाज करते हैं और उनको शराब मुक्त करते हैं। तो ये लोगों को शेयर करो। अभी एक रिहेबिलिटेशन सेंटर चालू हो रहा है, उसमें हम क्या करेंगे, शराबी लोगों को काफी दिन तक रखेंगे और उनको पुनर्वसन उनका करेंगे। हम लोगों को एक तो रिलेटिव के साथ में मतलब रिश्तेदारों के साथ में रखते हैं। यदि रिश्तेदार चाहता है कि मैं उनके साथ में रहूं और शराब का इलाज करूं, उसके लिए हमारा अलग हॉस्पिटल है। रिश्तेदार नहीं चाहता है, वो नहीं रह सकता है, तो हम पेशेंट को अकेला रह मतलब रुकाते हैं और वो वहां उसका इलाज करते रहता है। तो आप लोगों को शेयर करो। ये शराब मुक्त देश, शराब मुक्त हमारा भारत देश, ये हमारा सपना है और वो यदि हम पूरा करते हैं तो एक पावरफुल इंडिया उभर आएगा, जहां लोग शराब नहीं पिएंगे और शराब पीने से जो भी तकलीफें होती है, जो भी प्रॉब्लम्स होती है, वहां से मुक्त होके एक उत्पादन क्षमता खुद की बढ़ाएंगे तो एक नया भारत का निर्माण करेंगे। Thank you very much.